हलो दोस्तो एक बार आपका फिर से स्वागत है मारी यूटू चैनल एसके स्टेडी पॉइंट महतुरा में आज जो हम डिसकस करने वाले हैं वो है एंसे आइटी का 11th क्लास का mathematics का question number 3 होगा इस वीडियो में तो चलिए start करते question number 3 आपके सामने कह रहा है कि एक पहिया एक मिनिट में 360 डिगरी पर परिक्रमण करता है एक सेकेंड में कितने रेडियन की मापका जो है कौन बनाएगा ओके तो यह question है आपका तो चलिए question number को देख लेते किस तरीके से solve होगा देखें जब एक पहिया एक पहिया जानते होंगे आप पहिया cycle का पहिया हो सकता है किसी का भी हो सकता है एक मिनिट में 360 परिक्रमण कर रहा है परिक्रमण कर रहा है यह घूम रहा है इस तरीके से 360 पर घूम रहा है 360 पर घूम रहा है एक पहिया तो जब 360 पर घूमेगा ध्यान देंगे 360 पर घूमेगा तो एंगल कितने का बनाएगा पूरा का पूरा एंगल कितने का बनाएगा अब बता दीजे मुझे देखे यहां से यहां तो जो होता है by, क्या होता है by, and यहां से यहां तक जो अंकल होगा by और दोनों को अगर मैं प्लास कर दू, तो कितना होगा by टूपाई कितना होगा तो जो है एक मिनिट में एक मिनिट में परिक्रमड की बात करेंगे इसकी बात करेंगे परिक्रमड की बात करेंगे तो यह रहेगा 360 into Pi poo Radian कितना रहाएगा रेट किसकी कि बात करेंगे तो आपम दूसकिंधा और सब्सक्राइब लिए प Crispy यह रहा है इक सेकेंड कर लिए हमें क्या करना होगा एक सेक्न्ड बरावर होता है आप समझ लेजिएगा वन इंटू सिक्स्टी यह होता है एक मिनिट बरावर होता है वन इंटू सिक्स्टी सेकंड यह होगा सेकंड यहां वाई मिनिट आएगा जाएगा मिनिट एक मिनिट बरावर होता है वन इंटू सिक्स्टी सेकंड तो मैं यहां पर रख तो फाई 360 इंटू टू पाई और यहां पर एड़ेंट की बात करूँगा तो यह 60 का डिबाएड दे दोंगा तो वन सेकिन्ड एकिए अग्या प्रक्रमड वन सेकिंड में एक अप्रक्रमड आपके पास होगा तो सिक्स्टी से मैं इसे कैंसल आउट करूंगा तो सिक्स टाइम कैंसल आउट होगा दोनों का मल्टिप्लाइ करूंगा तो 12 रहेगा तो वन सेकंड के अंदर आपका जो एंगल बने वाला है वो रहेगा 12 रेडियन तो आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं और हमारे चैनल को लाइक से और सस्क्राइब कर सकते हैं जिससे के आपको ऐसी तरीके की कॉश्चन्स आगे बेस्ट है